तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो Swallowed star के नेक्स्ट Novel के एपिसोड नंबर 233 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लू फेंग को टियांसा पैलेस के लीडर बुला रहे तो चलो देखते हैं कि आखिर उनके बुलाने का मेन मकसद क्या होने वाला है। और अब फिर हमें यहाँ तियानसी पैलेस के लीडर के स्टेटस के बारे में थोड़ा सा बताया जाता है कि वही बंदे हैं जो कि इस पूरे पैलेस के ऊपर नज़र बनाए हुए रखते हैं। ये बहुत सारे पावरफुल बैंक में से ब्लड रिवर वर्ल्ड में से आते हैं। यहाँ तक कि बात करें वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी में तो वो भी एक अपर एचलॉन जितने एब्सोल्यूट बैंक जैसे कंसीडर किए जाएंगे। और अब फिर हमें यहाँ पे सेक्टर लॉर्ड के बंदे मोलुओ को दिखाया जाता है जो कहता है हम, और फिर वो कहता है कि हमने उनसे कई बार मिले हैं और उनके पास, हमारे लीडर के पास कई सारे अनबिलीवेबल पावर है। और यहाँ पे वो कहते हैं कि अगर बात करें यहाँ के अनडाइंग बैंक, इस अनडाइंग स्विन के जो कि ब्लड रिवर वर्ल्ड में मौजूद है, तो वो भी वो सारे एंशिएंट बैंक से और इन्हीं के मर्तबा कोई भी यहाँ से बाहर आने की हिम्मत नहीं करता है। और वो कहता है कि लीडर तुमसे मिलने की विश कर रहे हैं, इसलिए तुमको गुड लक। और आप फिर लू फेंग भी क्यूरियस था कि आखिर लीडर मुझसे क्यों मिलना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे लीडर जो कि तियानसे पैलेस के थे वो एक बहुत ज़्यादा ऊपर थे, मतलब कि बात करें एक यूनिवर्स कंट्रोल लीडर के लेवल से भी अबव, यहाँ तक कि उससे भी स्ट्रांग हो सकते हो। इसकी बात आप इस बात से ही अंदाज़ा लगा लो कि पूरा ब्लड रिवर कॉन्टिनेंट उसके डर में रहता है और कोई भी उन्हीं के डर के कारण कोई भी बाहर नहीं आ सकता है। और बात करें इन सारे जीनियसेस को जिसमें लू फेंग आता है तो इसके बारे में वो लोग केयर नहीं करते थे और लू फेंग इसी बारे में सोच रहा था कि आखिर ये उसको क्यों बुला रहे हैं। और फिर हमें मोलुओ को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि इसके पीछे का रीजन तो मुझे भी नहीं पता है, आखिर वो एक स्मॉल फिगर को आके ऐसे कैसे जान सकते हैं। और वो कहते हैं कि मेरी अथॉरिटी बस तुम्हें सेकंड लेवल तक ही ले जाना है और मुझे इतना हिम्मत नहीं है कि मैं तुम्हें फॉलो कर सकूं। यहाँ पे कोई आएगा जो तुमको रिसीव करे आएगा, जो कि नाइट लेवल में तुमको ले जाएगा लीडर से मिलाने के लिए। और इसके बाद वो सब बात खत्म हो जाते हैं और वो दोनों इस सेकंड लेवल पे आ जाते हैं। और लू फेंग सेकंड लेवल पे आता है जहाँ पे उसे 3 metre tall messy hair man दिखता है जो कि एक बड़े से पहाड़ जैसा लग रहा था। उसकी पावर भी बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग थी, ऐसा कि जबकि वो गानू यूनिवर्स कंट्री में था तो वहाँ के 13 गॉड जनरल मौजूद थे, उसी के जैसा इसकी पावर भी लग रही थी।
फिर हम यहाँ पे सेक्टर और मुको को दिखाया जाता है जो कि उसके बंदे के सामने झुकता और कहता है ग्रीटिंग अनडाइंग। और यहाँ पे वो अनडाइंग विंग लू फैंग की तरफ देखकर कहता है कि लू फैंग लीडर तुमसे मिलना चाहते हैं, इसलिए तुम मुझे फॉलो करो। और इसके बाद वो फॉर्मलेस एनर्जी उन सबके लिख रहे थे और लू फैंग को लेकर वो लोग आगे निकल जाते हैं। यहाँ पे लू फैंग की स्पीड उतनी ज़्यादा नहीं थी, इसी के मरतबा वो अनडाइंग विंग उसे अपने स्पीड एनर्जी में बांध कर उसे अपने साथ ले जा रहा था और वो नाइट लेवल पैलेस की ओर निकल जाते। यहाँ पे लू फैंग वहाँ पे उसकी स्ट्रेंथ को देख पा रहा था क्योंकि वहाँ से उसकी रिपल ऑफ ओरिजिन और उसके चारों तरफ निकल रही होती है। लू फैंग क्या आता है कि तो ये है एक अनडाइंग बैंक की स्ट्रेंथ। फिर लू फैंग लेवल से लेवल पास आउट करते हुए नाइट लेवल पे आ चुका होता है क्योंकि उसे एक अनडाइंग बैंक वहां पर ले आ रहा था। फिर यहाँ नाइन्थ हॉल को दिखाया जाता है जो कि यहाँ का सबसे बिगेस्ट हॉल था इस पूरे पैलेस का। और अब फिर लू फैंग वहां पे लैंड करता है और कहता है तियांसी पैलेस लीडर। और लू फैंग चारों तरफ देखता है जहाँ पे कई सारे सिल्ट हाउस मौजूद थे और वहीं पे एक बंदा होता है सिल्वर रॉन्ग रॉक में जिसके सामने काउंटलेस इमेजेस प्रोड्यूस हुए थे, उसके ऊपर गोल्डन कार्बन्स भी थे और एक ब्लिंक ऑफ आई से ही वो बहुत ज़्यादा पावर को रिलीज कर रहा था, जिसको देखकर लू फैंग समझ जाता है कि हो ना हो यही लीडर होंगे। और यहाँ पे हमें उस ह्यूज वॉरियर को दिखाया जाता है जो कि उनके सामने झुकता, जो कहते हैं लीडर। और हमें उस आवाज़ को दिखाया जाता है जो कहता है जाओ। और हमें यहाँ उस वॉरियर को दिखाया जाता है जो कि लू फैंग को छोड़ के नाइट लेवल से निकल जाता है। और यहाँ पे हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जहाँ पे वो बंदा पीछे मुड़ जाता है लू फैंग को देखने के लिए। और हमें उस बंदे के चेहरे को दिखाया जाता है जो कि रेडिश ब्राउन लॉन्ग हेयर होता है, स्पार्कलिंग स्किन ब्लैक आईज होती है और उसके माथे पे इनकार्विंग बनी हुई होती है बाकियों के जैसे ही। और यहाँ पे वो थोड़ा सा लंबा भी लग रहा था थोड़े से मुकाबले की ज़्यादा। यहाँ पे वो बंदा कहता है लू फैंग और हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जहाँ पे वो उसकी आवाज़ सुनकर उठ जाता है और यहाँ पे उसकी विल पावर भी उसके सामने कुछ नहीं थी। लू फैंग उसकी विल पावर को महसूस कर पा रहा था कि ये बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग है यहाँ पे उसके बीच। और यहाँ पे यूनिवर्स कंट्री लीडर और यहाँ पे हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जो कि उनके सामने झुकते हुए कहते हैं लू फैंग लीडर। और हमें यहाँ लीडर को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि तुम्हारी विल पावर इतनी भी बुरी नहीं है, ये ऐसी है कि जैसे एक पूरी की पूरी जमीन और स्काई एक साथ स्क्रैप कर रही है। और यहाँ पे वो कहता है कि तुम्हारे बैचेस ऑफ जीनियसेस में तुम एक्सेप्शनल हो इस पास्ट टेन थाउजेंड इराज में, क्योंकि तुम्हारे बैचेस में बुलान, तुम और रोंगजुन भी मौजूद है। तो ये सुनकर लू फैंग स्टन हो जाता है कि यहाँ पे अगर बात करें टेन थाउजेंड इराज की तो वो लगभग वन हंड्रेड मिलियन ईयर्स होते हैं। और यहाँ पे वो लोग बात करें लू फैंग, बोलान और रोंगजुन के बारे में। और यहाँ पे लीडर लू फैंग की तरफ देखते हुए कहते हैं कि जब तुम लोग ब्लड रिवर वर्ल्ड में एंटर किए थे तो वर्चुअल वर्स कंपनी मैनेजमेंट लेवल ने तुम्हारे बीच और बोलान के बीच में कॉन्टेस्ट कराया गया था और इस कंटेस्ट में सबके कैरेक्टर के बारे में देखा गया था और देखा गया था कि कौन किसके पाथ को फॉलो करके कितना स्ट्रांग बनने वाला है। और वो कहते हैं कि तुम्हारी टैलेंट हाई है और बुलान अपने प्राइड में रहता है उस, और उसकी टैलेंट भी अनबिलीवेबल है। और यहाँ पे वो कहते हैं लेकिन वो कितना भी टैलेंट क्यों ना हो, लेकिन अभी के मर्तबा तुम्हारी विल पावर उससे बहुत आगे निकल चुकी है। और अभी के दरमियान देखा जाए तो सारे लोग बुलान के बारे में बात करते हैं और यहाँ पे लीडर लू फैंग की तरफ स्माइल करते हुए कहते हैं कि जैसा कि सब लोग बुलान के बारे में बात करते हैं, मैं तुम्हारा फेवर करता हूँ। तो ये सुनकर लू फैंग उनके सामने झुकता है और कहता है थैंक यू लीडर. फिर लीडर फिर से लू फैंग की तरफ देखकर कहते हैं कि तुम्हारा टाइम जो कि ब्लड रिवर वर्ल्ड में यहाँ पे बिताया है, अगर बात की जाए तुम्हारे टीचर ने जैसा कहा है, उन्होंने कहा है कि तुमने अपने 35 वंडर्स को कंप्रीहेंड कर लिया स्पेस क्लाउड को, क्या ये सच में हुआ? तो लू फैंग कहता है कि हाँ। और हमें उस लीडर को दिखाया जाता है जो कहता है कि यहाँ पे तुम्हारी नंबर बहुत ही तेजी से ग्रो कर रही है, मैं ये आशा करता हूँ कि तुम और रोंगजुन आगे जाके बहुत ही एब्सोल्यूट वॉरियर्स बनोगे। तो ये सुनकर कि रोंगजुन भी और लू फैंग भी इसमें शामिल हो तो लू फैंग स्टन हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे वो इतने पावरफुल बैंग है, उनकी एक कम्प्लीमेंटिंग ही बहुत ज़्यादा मायने करती है। और यहाँ पे लू फैंग तो समझ नहीं आता कि आखिर वो रोंगजुन के बारे में क्यों बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे लू फैंग ने तो लीडर के वर्ड से यहाँ पे कहने का मतलब ये था कि कॉन्टेस्ट में उसका और बुलान का ही मेंशन किया गया था, उसमें कोई भी मेंशन रोंगजुन के बारे में नहीं किया गया था। और बात करें हेवनली ब्रिज या फैंटेसी ओशन को, तो यहाँ पे वो और बुलान रोंगजुन से बहुत आगे निकल चुके और लू फैंग क्यूरियोसिटी से पूछता है कि आखिर रोंगजुन क्यों। तो यहाँ पे हमें लीडर को दिखाया जाता है जो लू फैंग की तरफ देखते हुए कहते हैं कि बुलान को तुम समझ सकते हो क्योंकि वो तुम्हारे कंपटीटर है। बात करें रोंगजुन की तो वो बहुत ही आगे जाने वाला है अपने लाइफ में, क्योंकि उसकी मकसद बहुत ज़्यादा ऊपर होने वाली है, बहुत ज़्यादा पावरफुल बनने वाला है। और यहाँ पे वो कहते हैं कि अगर तुम रोंगजुन को अपनी ज़िंदगी में आगे निकल पाए तो तुम बहुत ही पावरफुल बनने वाले हो। और अब फिर हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जिससे कि लगता है कि उससे एक्सीड करना, क्योंकि यहाँ पे लू फैंग के पास बीस गॉड स्टैचू आ गई थी और लू फैंग तो अपने सामने बोलान और रोंगजुन का अपने अपने मानता ही नहीं था, क्योंकि वो उससे बहुत आगे निकल चुका था। और यहाँ पे लू फैंग का अपने वही था एब्सोल्यूट बैंक, जो कि पहले से ही एब्सोल्यूट बैंक थे। यहाँ पे जबकि मर्तबा उसने लीडर से ऐसी बातें सुनी तो उसे विश्वास नहीं होता, क्योंकि अभी के मर्तबा लू फैंग भी जानता था कि रोंगजुन एक ऐसा बंदा है जो कि दो यूनिवर्स कंट्री लीडर्स को अपने तरफ आकर्षित कर दिया था। और यहाँ पे लू फैंग इसी के बारे में क्यूरियस था कि आखिर माजरा क्या। लू फैंग सोचता है कि आखिर अपर एस्ट्रल रोंगजुन को मेरे से और बुलान से ज़्यादा फेवर क्यों कर रहे हैं।
और यहाँ पे लू फेंग के मन में कई सारे ख्याल आते हैं, अपने पावर के बारे में वो सोचता है, रोंगजुन के बारे में वो सोचता है और यहाँ पे इन सब के बारे में बहुत लंबा चौड़ा लिखा है तो इसको मैं स्किप करता हूँ। और अब फिर लू फेंग सोचता है कि लीडर ने जो कहा है वो सच ही कहा हुआ, क्योंकि ऐसे बड़े पेइंग पावरफुल ये झूठ नहीं बोल सकते। वो कह रहे हैं कि वो स्ट्रांग होगा और कंटिन्यूसली ग्रो होगा, तो मतलब यही हुआ कि वो और भी ज़्यादा ग्रो होगा। और अब फिर हमें लीडर को दिखाया जाता है जो कि लू फेंग को देखते हैं और लू फेंग को देख कर सोचते हैं कि ये बंदा तो अभी अपने सोच में गुम है। और आप फिर वो कहते हैं कि तुम्हारी मेंटल स्टेट बहुत ज़्यादा सॉलिड है और यहाँ पे वास्ट यूनिवर्स में बहुत ज़्यादा प्रोफाउंड है। और यहाँ पे वो कहते हैं कि सबके पास अपने मिरेकल्स और एडवेंचर्स होते हैं और यहाँ पे तुम्हारे पास ये तीनों इतने बुरे नहीं है क्योंकि तुम्हारे इतने यंग एज में तुम्हारी विल पावर बहुत ही सच लेवल से आ चुकी है। मेरा यहाँ पे गुड फ्रेंड रोंगजिन को फेवर करता और यहाँ पे उसका फेवर करना भी गलत नहीं था। और यहाँ पे वो जानता है कि रोंगजुन आगे चलकर बहुत ही आगे करने वाला और यहाँ पे मैं तुम पे बेट कर रहा हूँ। अब यहाँ पे लुफेंग कहता है कि बेटिंग वो भी हम दोनों पे। अब यहाँ पे लुफेंग स्टन हो जाता है कि यहाँ पे आखिर वो बेटिंग करना क्यों चाहते हैं। और अब फिर यहाँ पे हमें लीडर को दिखाया जाता है जो कहते हैं मुझे निराश मत करना, तुमने अपने 35 वंडर्स को कंप्लेंट कर लिया है। और फिर वो अपने मिड एयर में पॉइंट करते हैं जहाँ पे फॉर्मलेस एनर्जी गैदर हो जाती है और वहाँ पे एक स्टोन टैबलेट्स भी फॉर्म हो जाती है। वहाँ पे एक पिक्चर होती है ड्रूजर पिक्चर, जहाँ पे टोटल 36 रेनड्रॉप्स मौजूद होती है। और लीडर उससे कहते हैं कि ये 36 वंडर्स है जिसे कि तुमने अभी तक कंप्रीहेंड नहीं किया है। और फिर लू फेंग भी उसकी तरफ देखता है जो कि सच में 36 वंडर्स होता है। और हमें लीडर को दिखाया जाता है जो कहता है कि चलो हम लोग मिल ही गए तो मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ। और यहाँ पे वो उसके तरफ दिखाते हैं जहाँ पे पूरे 100 किलोमीटर में एक बड़ा सा एयर हॉल में फ्लोट करने लगता है और वहाँ पे वो पिक्चर्स आ जाती है जिनमें कि टोटल 9 होती है और उसमें बर्निंग ब्लैक फ्लेम्स मौजूद होती है। और फिर हमें ऐसे ही कई सारे प्रोसेस को दिखाया जाता है जहाँ पे ब्लैक फायर बॉल्स पूरी जगह फैल जाते हैं, वहाँ का ब्रोकन स्पेस पूरी जगह फैले हुए होता, पूरा स्पेस उसी में सिमट कर रह गया होता। फिर वहाँ पे स्पेस में लू फेंग और लीडर ही सॉलिड बने हुए थे, बाकी सब वहाँ पे पूरी तरह से बिखरे हुए थे। फिर हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि उसको देखकर शौक हो रहा था और क्या था कि आखिर ये क्या है, ये अंडाइंग भी, ये तो इन प्लैनेट्स के साथ भी खेल सकते हैं। यहाँ पर तो टोटल 9 ब्लैक प्लैनेट्स मौजूद है। फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि उस रूम का पैलेस का टेम्परेचर 1000 डिग्री तक बढ़ गया होता है, लेकिन लू फेंग अभी यूनिवर्सल लेवल 9 का था तो उस पर इस टेम्परेचर का कोई फर्क नहीं पड़ने वाला था। यहाँ पे हमें टेम्परेचर के बारे में बताया जाता है कि इस टेम्परेचर के कारण वहाँ का स्पेस बिखर चुका था, हर एक चीज़ हर एक स्पेस वियर्डली फ्लोट करने लगी थी।
यहाँ पे बहुत ज़्यादा पावर डिमॉन्स्ट्रेट करने लगता है। और फिर हमें लीडर को दिखाया जाता है जो उन नाइन ब्लैक फायर लोगों की तरफ फ्लोट करते हुए देखकर कहते हैं कि चलो मैं तुम्हें थर्टी सिक्स वंडर को कम्प्लीटली डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखाता हूँ, क्योंकि तुमने बाकी सबको डिमॉन्स्ट्रेट कर लिया, इसलिए चलो मैं तुम्हें इसको सिखा देता हूँ। यहाँ पे वो उसको सिखाना स्टार्ट कर देते हैं। हमें लैंड और स्काई को दिखाया जाता है जो कि बिल्कुल ही गायब हो जाते हैं। लू फेंग उस प्रोसेस में पूरी तरह से डूब गया होता है और यहाँ पे लू फेंग ने नाइन फायर बॉल्स को कंप्लीटली दिखाया जाता है कि वो यूनिवर्स स्पेस लॉ में पूरी तरह से सिमटे हुए होते हैं। यहाँ पे लू फेंग ने स्टडी की होती है नाइन यूनिवर्स टैबलेट्स की अपने से, लेकिन यहाँ पे जो लीडर उसको समझा रहे होते हैं वो बहुत ही अच्छे से समझ में आती है। और यहाँ पे लू फेंग उन सारे डिमॉन्स्ट्रेशन को अच्छे से देख रहा होता है। और फिर सीन चेंज कर थोड़े समय बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वो सारे नाइन ब्लैक फायर बॉल्स को डिमॉन्स्ट्रेट करके फिनिश कर जाते हैं। यहाँ पे वो सारे बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस होता है। लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि उसमें पूरी तरह से डूबा हुआ होता है, उसके अंदर बहुत सारे थॉट और कंप्रीहेंशन माइंड में चल रहे होते हैं। और यहाँ पे लू फेंग ने जितना देखा उससे जो ज़्यादा वो जानता ही नहीं था। और यहाँ पे लू फेंग ये सब टाइम को खोना नहीं चाहता था, इसलिए लू फेंग अपनी आंखों को बंद करके अपने अंदर समझने लगता है। यहाँ पे लू फेंग के सामने nine black fireball already naked eye से इनविंसिबल हो चुके थे, सिर्फ उनके मार्क्स ही बचे हुए थे। और यहाँ पे लू फेंग उसी में डूबा हुआ था, लेकिन तभी उसको ऐसा देखकर वो लू फेंग को फर्स्ट लेवल में पहुंचा देती है जो कि अपने एफ ग्रेड यूनिवर्सल शिप में आ जाता है। और मैं लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि उसमें आराम से बैठा हुआ था, उसे रियलाइज भी नहीं होता है कि वो अपने शिप में आ चुका। और अब फिर हमें लीडर को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि उसे भेज दो और उसके स्टडी में उसको डिस्टर्ब नहीं करना है। और अब फिर यहाँ पे एक अंडाइंग बैंक को दिखाया जाता है जहाँ पे वो क्या था यस लीडर। और मैं यहाँ पे तियानसा पैलेस के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे उस लीडर कहते हैं कि ये बंदा ये बहुत आगे जाएगा, इसने अपने यंग एज में इतने पावरफुल विल पावर को पा लिया है, ये तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। जबकि मर्तबा मैं डोमेन लॉर्ड में था तो मेरी विल पावर भी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि सब चीज़ साइलेंस था। यहाँ पे तियानसा पैलेस नाइन्थ लेवल पूरी तरह से काल्म हो चुका था। हमें यहाँ पे फिफ्थ ग्रेड शिप को दिखाया जाता है जिसमें लू फेंग होता है। यहाँ पे लू फेंग अपने शिप में स्टडी कर रहा होता है और यहाँ पे वो शिप वापस अपने लू फेंग के पैलेस की ओर निकल जाता है। और अब फिर हमें लू फेंग के नेस्ट को दिखाया जाता है जहाँ पे वो स्टार फ्रेगमेंट eight zero three eight nine zero eight one का सीन दिखाया जाता है जो कि लू फेंग वहीं पे रहता है इसी वर्चुअल यूनिवर्स नेटवर्क में। यहाँ पे लू फेंग का हेडक्वार्टर्स था, मतलब कि लू फेंग यहीं पे रहा करता था। और अब फिर हमें उसी स्टार फ्रेगमेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कई सारे यूनिवर्सल लेवल सोल्जर वहाँ का पेट्रोलिंग कर रहे थे, लेकिन तभी उन्हें एक यूनिवर्सल शिप वहाँ पे स्पॉट होता है, जहाँ पे हमें ऑडो को भी दिखाया जाता है जो उस शिप को देखकर शौक हो जाते हैं। अब इसे देखकर वो सारी यूनिवर्सल बीइंग वहाँ पे शौक हो जाते हैं। वो क्या आते हैं, ये न्यूज़ जल्दी से जाके लीडर ऑडो को दो कि जनरल यहाँ पे एक शिप आया है और फिर यहाँ पे एक बंदा जाके ऑडो को इसके बारे में बता देता है और यहाँ पे उसके एक्सप्रेशन भी चेंज हो जाते हैं। वो कहते हैं कि ये मार्क जो शिप का है वो टियांसी पैलेस का है और ये एक्चुअली एक एफ ग्रेड यूनिवर्सल शिप है, इसलिए मुझे फॉलो कर। हमें ऑडो को दिखाया जाता है जो कि दस गार्ड्स को लेके वहाँ बीम ऑफ लाइट बन के उस शिप के पास चला जाता और हमें थोड़े दूर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वो शिप वहाँ पे आ चुका होता है, हमें ऑडो को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि क्या मैजेस्टी आने वाले हैं, लेकिन अभी तक वो केबिन का दरवाजा ओपन क्यों नहीं हुआ। फिर वहाँ का दरवाजा खुलता है जिसमें से बहुत सारे बंदे निकलते हैं जो कि अपने पास एक ह्यूज एक्स को लिए हुए होता है। यहाँ पे वो बंदा आके ऑडो और उसके ग्रुप की तरफ देखने लगता है और यहाँ पे वो अपने प्रेशर को ही बनाता है जो कि ऑडो और पूरे ग्रुप के सोल्स को पियर्स करके उस पर फोर्सफुली प्रोब करने लगता है। फिर हमें ऑडो को दिखाया जाता है जो कि शौक में होता है और कहता है ग्रीटिंग अनडाइंग। और यहाँ पे इन सारे गार्ड्स को भी दिखाया जाता है जो शौक हुए होते हैं उसके सामने झुकते और कहते हैं ग्रीटिंग अनडाइंग। और हमें वहाँ के वॉरियर को दिखाया जाता है जो कहता है कि लूफेंग अभी स्टडी कर रहा है, इसलिए तुम अभी इस क्रिटिकल टाइम में उसको डिस्टर्ब नहीं कर सकते हो। हमारी सियांसी पैलेस यहाँ पे आई हुई है, इसलिए तुम सब इसको डिस्टर्ब नहीं कर सकते हो। अब ये सुनकर ऑर्डर और वो सारे ग्रुप शौक हो जाते हैं और वो कहते हैं यस हम लोग नहीं करेंगे। और अब फिर हमें यहाँ उन सबको दिखाया जाता है जिनको विश्वास नहीं होता और यहाँ पे जिस प्रेशर को वो लोग महसूस कर पाए थे उन्हें साफ समझ में आया था कि वो एक अनडाइंग बीइंग है। और यहाँ पे वो लोग भी बहुत ज़्यादा शौक होते कि लूफे आखिर इतना ज़्यादा पावरफुल कैसे हो सकता है कि उसके साथ एक अनडाइंग बीइंग आया है और उसके लिए इंतजार कर रहा है कि कोई भी उसको डिस्टर्ब न कर सके। आखिर लूफेंग किस मुकाम तक पहुंच चुका और लूफेंग टियांसी पैलेस में क्या किया है। फिर हमें यहाँ उस केबिन को डोर को दिखाया जाता है जहाँ का डोर क्लोज हो जाता है और ऑडो उसके ग्रुप बाहर ही इंतजार कर रहे होते। एक घंटा बीतता है, दो घंटा बीतता है, एक दिन बीतता है, दो दिन बीतता है। और अब फिर हमें उन सारे यूनिवर्सल बंदे को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि आखिरकार मैजेस्टी अभी तक उठे नहीं, यहाँ पे आके चल क्या रहा है, क्या हमें वापस चले जाना चाहिए। तो ऑडो उन सबसे कहता है चुप रहो, अभी के मर्तबा हमें कोई नहीं डिस्टर्ब कर सकता। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि वो लोग बंदे अठारह दिन तक वहाँ तक लगातार वेट कर रहे थे। यहाँ पे उन सबको विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिर हम सबको कितना वेट करना पड़ा है, क्योंकि वो सारे यूनिवर्सल लेवल के थे, डोमेन लेवल के थे, यहाँ तक कि अनडाइंग बीइंग की मौजूद थी जो कि टियांसी पैलेस से आए हुए थे, वो भी वहाँ पे इंतजार कर रहे थे और वो भी इसके लिए कंप्लेन नहीं कर रहे थे और यहाँ पे कोई भी डिस्टर्ब करने की हिम्मत नहीं कर रहा था। फिर यहाँ पे सब लोग बात कर रहे थे और सब लोग साइलेंट हो जाते हैं और यहाँ पे वो सारे बंदे अपने जनरल की बात मान रहे थे।
फिर हम सीन चेंज कर उस शिप के कंट्रोल रूम का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फेंग अपने क्रॉस करके लेग करके बैठा हुआ होता है और बिल्कुल भी मूव नहीं कर रहा था। फिर हमें लू फेंग के माइंड का सीन दिखाया जाता है, जिसमें कि नाइन ब्लैक फायर फोर्स वहाँ पे फ्लोट कर रहे होते, जो कि टियांसी पैलेस के लीडर ने उसके माइंड में दिखाए होते। यहाँ पे इसमें कई सारे टेक्निक्स भी मौजूद थे सेकेंड वॉल्यूम टाइम स्क्रिबल्स की, और यहाँ पे लू फेंग उन सबको भी अपने माइंड में ला रहा था। और यहाँ पे लू फेंग ने कई सारे मिस्ट्रीज को भी सॉल्व कर दिया था कि आखिर वो कैसे होने वाला है। यहाँ पे लू फेंग के माइंड में nine universe tablet, time space scribbles, floating blade manual, nine black fibres, the ancient picture, blood god statue भी आ रहा था। और ये सारे एक दूसरे से मर्ज हो रहे तो लू फेंग को अंदर बहुत सारे क्वेश्चन अराइज हो रहे थे, लेकिन लू फेंग उन सबको एक एक करके सॉल्व कर रहा था। यहाँ पे ऐसी प्रोसेस होने लगा था, लू फेंग ऐसे अपने ध्यान में पूरी तरह से इमर्ज होता है। और फिर हमें सीन चेंज कर थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फेंग फाइनली अपनी आंखों को खोलता है और कहता है कि तो ये ऐसे होता है। फिर हमें यह बताया जाता है कि लू फेंग अपने टाइम स्क्रिबल्स की मदद से वहाँ पे अपने एफिशिएंसी को देख पा रहा था कि यहाँ पे उसने अपने करेंटली सेकेंड वॉल्यूम को अच्छे से पढ़ लिया है, लेकिन अभी के मरतबा वो इसके बेसिक में ही यहाँ पे वो इन सब के बारे में सोच रहा था। यहाँ पे हमें ह्यूज वॉरियर को दिखाया जाता है जो कि लू फेंग को गार्ड कर रहा था। अब जैसे ही उसे पता चलता है कि लू फेंग जाग चुका है, वो दरवाजा खोलता है और कहता है कि जबकि तुम उठ चुके हो तो तुम यहाँ से जा सकते हो। और यहाँ पे लू फेंग भी उनके सामने बुक करता है, उन्हें थैंक यू अनडाइंग कहता है। और अब फिर यहाँ पे हमें उस ह्यूज वॉरियर को दिखाया जाता है जो कहता है कि थैंक यू करने की कोई ज़रूरत नहीं, ये लीडर का कमांड था जिसे कि मुझे फॉलो ही करना है। जिसके बाद लू फेंग वहाँ से बाहर निकलता है और लू फेंग के बाहर निकलते वो लोग भी चले जाते हैं। और यहाँ पे हमें ऑडो और उसके ग्रुप को दिखाया जाता है। यहाँ पे वो उसके सामने झुकते और यहाँ पे उन सब बंदों को कहते हैं कि मैजेस्टी आप पिछले तीस दिनों से यहाँ पे रुके हुए थे और यहीं पे अपने स्टडी में मर्ज थे और हम लोग यहाँ पे आपका तीस दिनों से इंतजार कर रहे। तो ये सुनकर लू फेंग हमें भरता और कहता है कि मैं तुम सबको इंतजार किया तो चलो चलते हैं। और यहाँ पे और, और सारे बंदे उसके सामने रिस्पेक्टफुली फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे वो लोग वहां से निकल जाते हैं। और फिर में सीन चेंज कर virtual universe Yujiang mountain absolute beginning region villa 1136 का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फेंग अपने ट्रेनिंग ग्राउंड्स में आ जाता है। लू फेंग अपने सारे सीन्स को रिकॉल करता है जो कि उसने वहां सीखा होता है। और क्या था टियांसी पैलेस का लीडर, उन्होंने मेरे दो से तीन साल के मेहनत को बचा लिया और मैं अपने सामने नाइन फ्लैग फायर बॉल्स को महसूस कर पा रहा हूँ। यहाँ पे लू फेंग उन सारे नाइन फ्लैग फायर बॉल्स को देखकर स्पीचलेस हो जाता है और यहाँ पे लू फेंग अपने प्रोग्रेशन को अपने ऊपर कर पा रहा था।
और यहाँ पे Luo Feng उसी रूम के सीन को याद करता है जहाँ का यूनिवर्स स्पेस पूरी तरह से स्टडी हो गया था। वहाँ पर एक स्टार के टेम्परेचर को भी तो आप जानते हो कितना ज़्यादा होगा, वो वहाँ के स्पेस को बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं किया था। और वहाँ पे उस लीडर ने कई सारे ब्लैक फाइबर्स को वहाँ पे ले आया था जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल था, इतना था कि वो किसी भी अनडाइंग बीइंग को जलाकर खाक करके उसे मार सकता था। यहाँ पे उसने कई सारे स्टार्स को बना दिया। तो Luo Feng कहता है कि ये मेरे लिए बहुत दूर है, मैं अभी तो एक भी स्टार क्रिएट नहीं कर सकता हूँ। यहाँ पे Luo Feng इन सबको सोचने लगता है। फिर Luo Feng के थॉट के साथ ही वहाँ पे डार्क गोल्डन रॉन्ग रन अपीयर होता है जो कि नॉन सन आर्मेंट होता है। Luo Feng कहता है कि मैंने अपने 36 वंडर्स को कंप्लीट कर दिया है और मुझे नहीं पता कि मैं अपने सिक्स लेवल को अनलिस्ट कर पाऊंगा या फिर नहीं। और वो कहता है कि नॉन सन आर्मेंट्स के टोटल नाइन लेवल्स मौजूद है, जिसमें कि फिफ्थ स्पेस लाइसेंस मौजूद है और सिक्स में ओन वर्ल्ड मौजूद है। और यहाँ पे देखा जाए फिफ्थ टू सिक्स में तो ये बहुत ज़्यादा हार्डेस्ट ब्रेक थ्रू करने में इस नाइन्थ लेवल में, और अस्सी साल में, इन अस्सी सालों में मेरी कॉम्प्रिहेंशन बहुत ही बढ़ चुकी है, लेकिन फिर भी मैं अपने सिक्स लेवल को अनलिस्ट नहीं कर पाया। और Luo Feng ऑर्डर देता है नॉन सन आर्मर्स को कि बाहर आओ। और यहाँ पे हमें उस नॉन सन आर्मर्स को दिखाया जाता है जिसमें कि काउंटलेस गोल्ड लाइट शॉर्ट आउट होके बाहर निकलते और एक ही इंस्टेंट में वहाँ सारे कई सारे शॉर्ट आउट हो जाते हैं और उनमें गोल्ड इनकार्विंग भी उन सब में बनी हुई थी, बहुत ज़्यादा पावरफुल लग रहे थे। यहाँ पे हमें उसके दिखाया जाता है कि उसमें कई सारे एनर्जी रिवॉल्व कर रहे थे। यहाँ पे Luo Feng अपने मूव को चलता है जो कि नॉन सन आर्मर्स का सिक्स लेवल ओन वर्ल्ड होता है। Luo Feng कहता है, यहाँ पे हमें बताया जाता है कि यहाँ पे उसमें टोटल 5832 लिटिल गोल्डन ब्लेड्स मौजूद होती है। यहाँ पे हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कि इसी टेक्निक को कर रहा होता है, लेकिन कहता है Luo Feng नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, कंट्रोल करो इसे, कंट्रोल करो। लेकिन दिखाया जाता है कि Luo Feng अपने सिक्स लेवल को तीन से चार सेकंड तक ही मैनेज कर पा रहा था और टूटकर बिखर जाता है। यहाँ पे हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो स्माइल करता है और कहता है कि ये कुछ ही सेकंड में क्रम्बल होकर टूट कर बिखर गया, लेकिन फिर भी ये ओके क्योंकि अभी की मर्तबा ये मेरे पहले टाइम है और यहाँ पे मैंने एक्चुअली एक ब्लेड वर्ल्ड को फॉर्म कर दिया है। और यहाँ पे वो क्या था कुछ महीनों के बाद मैं प्रैक्टिस करूंगा तो मैं इसको अच्छे से कर पाऊंगा। और वो क्या आता है कि ब्रेक थ्रू करना इस लेवल में बहुत ज़्यादा हार्ड है। यहाँ पे हमें कई सारी चीज़ों के बारे में बताया जाता है इन्हीं नॉन स्टार आर्मर्स के बारे में जो कि आपको पहले से ही पता है, तो इसको मैं स्किप करता हूँ। और अब फिर Luo Feng अपने इन्हीं सारे बेसिक्स के बारे में बात कर रहा होता है। Luo Feng की बेसिक ये देखा जाए तो भी बहुत बहुत ज़्यादा। और Luo Feng को तभी अपने रेनस्ट्रॉम पिक्चर्स की बात आ जाती है जिसको पढ़ने के लिए उसे टाइम स्पेस स्क्रिबल्स का थर्ड वॉल्यूम रिक्वायर था, जिसके मर्तबा Luo Feng क्या था कि मुझे इसको खरीदना चाहिए और वो डायरेक्टली ट्रेनिंग ग्राउंड की ओर निकल जाता और वो अपने स्टडी की ओर निकल जाता। हमें Luo Feng को दिखाया जाता जो कि अपने डेस्क पे बैठा हुआ होता है, उसके सामने लैपटॉप ओपन होता है और वो अपने ट्रेजर ट्रॉप को ओपन करता है उसमें अपने मैनुअल्स को बाय करने के लिए। और यहाँ पे वो लू फेंग अपने पॉइंट्स को देखकर शौक हो जाता है और हमें उस पॉइंट्स को दिखाया जाता है जहाँ पे पॉइंट्स होते हैं 74,660 पॉइंट्स और यहाँ पे लू फेंग स्टन हो जाता है और क्या था कि क्या सिर्फ 70 के पॉइंट्स, क्योंकि अभी के मरतबा थर्ड वॉल्यूम को खरीदने के लिए मुझे 100 के पॉइंट्स लगने वाले हैं। अब यहाँ पे हमें शुरू से लू फेंग के सारे पॉइंट्स के बारे में बताया जाता है जिसको तो आपको पता ही होगा, तो इसको मैं स्किप करता हूँ। अभी के मरतबा हमें एक और चीज़ बताया जाता है कि लू फेंग अपने सिक्स लेवल को पास करेगा तो उसको 3200 पॉइंट्स मिलेंगे, जिसके मरतबा लू फेंग ने टोटल 74,660 पॉइंट्स को पास आउट कर दिया। और यहाँ पे टाइम स्पेस स्क्रिबल्स के भी बारे में बताया जाता है, तो यहाँ पे पूरा का पूरा सेट 100 बिलियन पॉइंट्स का होता है, यहाँ पे कोई डिस्काउंट भी नहीं होता है। और आप फिर लू फेंग उस पर अपने ट्रेजर ट्रैप को क्लोज करता है और क्या था कि लगता है कि मुझे अपने थर्ड वॉल्यूम को अपने mission को एंड करने के बाद ही करना पड़ेगा। और फिर वो अपने management file and choose training में चला जाता है, जहाँ पे एक ट्रेनिंग पेज अपीयर होता है जहाँ पे उस पर लिखा होता है कि आपने अब कंफर्म करना है कि आपने अपने mission को एंड कर दिया है। और हमें उस स्क्रीन से एक वॉइस आती है जहाँ पे वो कहता है कि your majesty Lu Feng, आप कैसे हैं, क्या आप रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप अपने mission को एंड करना चाहते हैं? तो लू फेंग कहता है हाँ। और आप फिर वो जेंटल वॉइस उससे कहती है कि क्या मैं आपसे पूछ सकती हूँ कि जो आपको दो mission मिले थे क्या आपने उनको फिनिश कर दिया, क्या आपने उन दोनों को किया है या फिर किसी एक को? तो लू फेंग रिप्लाई करता है कि मैंने दोनों को फिनिश कर दिया। लेकिन तभी वहां से आवाज़ आती है कि आप थोड़ी देर वेट करिए, यहाँ पे एक यूनिवर्स शिप आपके पास आएगी जिसमें कि आपका स्टार फ्रेगमेंट होगा जो कि आपको वेरीफाई करेंगे, जिसके बाद अगर आपका वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाता है तो आपके पास आपके पास आपके पॉइंट्स आ चुके होते हैं। फिर यहाँ पे आध घंटे बाद हमें दिखाया जाता है कि यूनिवर्स शिप वहाँ पे 100 मीटर लॉन्ग स्टार फ्रेगमेंट आता है जो कि लू फेंग के सामने वहाँ पे लैंड होता है। फिर वहाँ पे एक ब्लैक यूनिफॉर्म मैन और वुमेन उस केबिन से निकलते और लू फेंग के सामने कहती है your majesty Lu Feng आप कैसे? यहाँ पे हमें वहाँ पे ब्लैक यूनिफॉर्म मैन को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि आप शिप में एंटर करिए, यहाँ पे किसी गार्ड्स को आना अलाउ नहीं है। तो लू फेंग भी कहता है ठीक है। और यहाँ पे लू फेंग उस ब्लेड लाइक शिप में एंटर कर जाता है जहाँ पे एक स्पेसिफिक वेरिफिकेशन केबिन होता है। यहाँ पे हमें तीन बंदे को दिखाया जाता है जहाँ पे वो पावर के मामले में देखा जाए तो वो तीनों सेक्टर लॉर्ड के बंदे थे। यहाँ पे उनकी टैलेंट उतनी ज़्यादा हाई नहीं थी, इसी के कारण वो मैनेजमेंट और कोर साइड कंपनी में पार्टिसिपेट कर रहे थे। और यहाँ पे उनकी स्टेटस भी थोड़ी बहुत ऊंची थी क्योंकि वो डिपार्टमेंट से थे। यहाँ पे वो कहते हैं your majesty आप केबिन में आ चुके हैं, आपको एआई के इंस्ट्रक्शन से ही सब कुछ करना है। और आप फिर लू फेंग भी हामी भरता उस कैबिन में चला जाता है और हमें उस केबिन के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक वॉइस साउंड होती है और वो कहते हैं कि कृपा कर आप अपने एक ब्लड रिवर क्रिस्टल को अपने डिस्क पे निकालें। लू फेंग अपने एक क्रिस्टल को निकाल के डिस्क पे रख देता है। वहां पे एक इलेक्ट्रॉनिक साउंड आती है जो कहती है फर्स्ट mission कंप्लीट हुआ, आपको टेन के पॉइंट्स मिलते। यहाँ पे लू फेंग से वो कहते कि प्रूफ कीजिए कि आप ब्लड रिवर वॉरियर से, आपके पास एक ब्लड रिवर मेडल होना चाहिए, उसको डिस्क पे रखिए। और अब फिर हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जो कि अपने सीने से क्लाउड कॉन्टेक्ट आर्मर को हटाता है और वहाँ पे उसका बेयर चेस्ट नजर आता है जिसपे कि ब्लड रिवर एनर्जी मौजूद थी और उसके चेस्ट पे एक रेड इनकावन भी अपीयर हो जाती है जो कि सिंपल थी, लेकिन उसमें बहुत ही इनक्रेडिबल मिस्टीरियस पावर इन्फ्यूज थी। यहाँ पे लू फैंग उसको दिखाता और वो एआई भी उसको वेरीफाई कर लेती है और वो कहती है कि लू फैंग कॉन्ग्रेचुलेसन आपका सेकंड mission को कंप्लीट करने के लिए और एक ब्लड वॉरियर बनने के लिए और ब्लड रिवर मेडल एक्वायर करने के लिए आपको हंड्रेड के पॉइंट्स अवार्डेड कर दिए गए हैं। यहाँ पे लू फैंग भी स्माइल करता है, लेकिन तभी वहाँ पे लू फैंग को एक और मैसेज आता है जहाँ पे एक कोल लेडी की वॉइस आती है जो कहती है कि मैं वर्चुअल यूनिवर्स नेटवर्क से मैसेज कर रही हूँ और ये मैसेज फॉरबिडन है किसी और को बताने के लिए। तो ये सुनकर लू फैंग भी स्टन हो जाता है और लू फैंग कहता है ठीक है। और यहाँ पे लू फैंग सोचता कि आखिर ये क्लासिफाइड क्यों है, आखिर इसमें क्या है। तो वो कोल लेडी कहती है कि नर्वस मत हो, यहाँ पे हम उसी का इंटरव्यू लेते हैं जो कि ब्लड रिवर वर्ल्ड से यहाँ पे आए हुए हो। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते हैं कि आखिर वो लेडी लू फैंग से क्या करवाना चाहती थी, आखिर उसका मकसद क्या था कि वो लू फैंग से उसके बारे में बात करना चाहती, वो क्या कहना चाहती थी कि वो सीक्रेट क्लासिफाइड है, इसको बाहर जाके किसी को बताना नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।